Hello everyone, how are you? I hope you all are doing fine. आज मैंने ये टोस्टर निकाला यूज़ करने के लिए, जिसे करीब एक साल से मैंने इस्तेमाल नहीं किया है। तो देखिए इसकी हालत कुछ ऐसी थी। तो मैंने सोचा क्यों ना इसे साफ़ करते हुए ये मेथड मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। ये बहुत ही इजी मेथड है। इसके लिए मैंने लिया है फाइव स्पून्स ऑफ वाटर। इसमें मैंने एक स्पून विनेगर मिलाया है। आप कोई भी विनेगर यूज़ कर सकते हैं। मैंने एप्पल सिडार यूज़ किया, आप सिंथेटिक भी यूज़ कर सकते हैं। अब सबसे पहले हम इसे प्लग इन करेंगे और टोस्टर को बंद कर कर ऐसे ही हम स्विच ऑन कर देंगे। करीब 15 सेकेंड्स के लिए हम इसे हीट करेंगे। आई सजेस्ट कि आप इसे 20 सेकेंड्स भी कर सकते हैं, but not more than that. मैंने 15 सेकेंड्स के लिए किया। टाइमर अप होते ही इसे स्विच ऑफ करें और केयरफुली पहले इसका प्लग हटा लीजिए। अब हम इसे ओपन करेंगे। ओपन करके हमें ये जो मिक्सचर हमने बनाया था वो इसमें पोर करना है। अराउंड थ्री फोर स्पून्स जितना आपको सफिशिएंट लगे उतना आप इसमें पोर करिएगा, बिकॉज़ ये थोड़ा गर्म होगा तो इसमें से थोड़ा सा भाप आएगा, तो केयरफुली इसे करिएगा। ऐसा करने के बाद इसे फाइव मिनट्स के लिए बंद करके ऐसे ही छोड़ दीजिए। फाइव मिनट्स बाद इसको ओपन करिएगा। अब एक क्लॉथ लीजिए और उससे ये सारा थोड़ा सा रब करके रिमूव कर दीजिए। फिर एक ड्राई क्लॉथ से भी कर दीजिए, बिल्कुल क्लीन हो जाए। बाहर से भी हमने क्लीन किया है। बाहर से क्लीन करने के लिए एक ड्रॉप इसमें लिक्विड सोप मैंने मिक्स किया है। अंदर के लिए मैं सोप प्रेफर नहीं करती। प्रॉपरली क्लीन करने के बाद और एक सूखे कपड़े से साफ़ करने के बाद ये बिल्कुल रेडी टू यूज़ हो गया है। देखिए कितना क्लीन हो गया है। अगर एक बार में क्लीन ना हो तो आप फिर से 15 सेकंड्स के लिए करके ये प्रोसेस रिपीट कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।